The accounting class की और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए।
Hello and welcome to the accounting class. आज की वीडियो में हम लोग Shareholder और Debentureholder के बीच में क्या डिफरेंस होता है इसको देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। इसको पॉइंट वाइज मैंने डिस्कस किया है चार पॉइंट में। पहला पॉइंट है स्टेटस। Shareholder का क्या स्टेटस होता है और Debentureholder का क्या स्टेटस होता है इसको देखते हैं। Shareholder is the owner of the company. Shareholder company का मालिक होता है क्योंकि वो कंपनी को कैपिटल प्रोवाइड करता है और जो कैपिटल प्रोवाइड करता है उसे मालिक कहेंगे, ओनर कहेंगे। जबकि Debentureholder कंपनी का मालिक नहीं होता है। Debentureholder is the lender of the company. Debentureholder वो होता है जो कंपनी को लोन देता है, जो कंपनी को कर्ज देता है। तो Debentureholder कभी भी कंपनी का ओनर नहीं हो सकता, लेकिन हाँ वो कंपनी को कर्ज देने वाला होता है, वो लेंडर होता है। इसीलिए डिबेंचर के फॉर्म में कंपनी लोन लेती है Debentureholder से और शेयर के फॉर्म में कंपनी Shareholder से कैपिटल लेती है। तो Debentureholder ओनर नहीं होते हैं बल्कि कंपनी के लेंडर होते हैं। रिटर्न, दोनों को क्या-क्या मिलता है रिटर्न में? Shareholder gets dividend, Shareholder को डिविडेंड मिलता है। डिविडेंड क्या होता है? Dividend is a part of profit. Company जो अर्न करती है, कंपनी जो प्रॉफिट कमाती है, उस प्रॉफिट का एक टुकड़ा, एक हिस्सा डिविडेंड कहलाता है और Shareholder को यही डिविडेंड मिलता है, यही टुकड़ा मिलता है। जबकि Debentureholders को उसके इन्वेस्टमेंट पर इंटरेस्ट मिलता है, यानी Debentureholder ने जो अमाउंट कंपनी को दिया है लोन के तौर पर, उस लोन पर उसे इंटरेस्ट मिलेगा और वो इंटरेस्ट एक फिक्स रेट से होता है। जबकि Shareholder को मिलने वाला डिविडेंड फिक्स नहीं होता है। अगर हम इक्विटी Shareholders की बात करें तो उनको जो डिविडेंड मिलेगा वो फिक्स नहीं होगा, वो फ्लक्चुएटिंग होगा, कभी ज़्यादा कभी कम और कभी नहीं भी मिलेगा। लेकिन Debentureholder को जो इंटरेस्ट मिलता है वो फिक्स्ड होता है। तीसरा पॉइंट है रिस्क, किसको कितना रिस्क है। तो Shareholders को Debentureholders के कंपैरिजन में कुछ ज़्यादा रिस्क होता है। अगर हम इक्विटी Shareholders की बात करें तो खास तौर से इनको तो बहुत ही ज़्यादा रिस्क होता है। इक्विटी Shareholders का जो अमाउंट बिजनेस में इन्वेस्ट होता है वो अमाउंट कंपनी के वाइंड अप के केस में मिलेगा या नहीं मिलेगा इसकी कोई गारंटी नहीं होती है, क्योंकि कंपनी पहले Debentureholders का अमाउंट लौटाती है, उसके बाद प्रेफरेंस Shareholders का लौटाती है और उसके बाद इक्विटी Shareholders को लौटाती है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इक्विटी Shareholders को रिस्क सबसे ज़्यादा होता है। हाँ, प्रेफरेंस Shareholders को रिस्क थोड़ा सा कम है इक्विटी के कंपैरिजन में।
दूसरी बात के डिविडेंड का जो डिस्ट्रीब्यूशन है या जो रिटर्न का डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी Shareholders को तय नहीं होता है, जैसा कि पिछले पॉइंट में मैंने बताया, उनको मिलेगा या नहीं मिलेगा, कम मिलेगा या ज़्यादा मिलेगा, ये फ्लक्चुएट करता रहता है, उसकी कोई गारंटी नहीं होती है, उसकी कोई श्योरिटी नहीं होती है। लेकिन Debentureholders को इस तरह की गारंटी होती है, इसीलिए Debentureholders को हम कह सकते हैं कि वो रिलेटिवली सेफ होते हैं। Shareholders के बनिस्बत Shareholder की तुलना में, उनके कंपैरिजन में Debentureholders ज़्यादा सेफ होते हैं। वो इसलिए सेफ होते हैं कि कंपनी के वाइंड अप के केस में उनका जो अमाउंट है वो बिल्कुल लौटाया जाएगा, श्योरली लौटाया जाएगा, और जो रिटर्न मिलता है उनको, जो रिटर्न दिया जाता है उनके इन्वेस्टमेंट पे, वो एक फिक्स्ड परसेंटेज होता है। तो इस तरीके से Debentureholders को रिस्क नहीं होता है। और अगर सिक्योर्ड Debentureholders हैं तो उस केस में तो उनको बिल्कुल भी रिस्क नहीं होता है। चौथा और आखिरी पॉइंट है कंट्रोल का, कि किसको कितना कंट्रोल होता है। A shareholder has a right over the working of the company by attending and voting in the general meeting. Company की सालाना मीटिंग होती है जिसे एनुअल जनरल मीटिंग कहते हैं। इस मीटिंग में पार्टिसिपेट करना और इसमें वोट देना ये Shareholder का राइट होता है, खासतौर से इक्विटी Shareholders का ये राइट होता है। तो ये राइट जबकि Debentureholders को नहीं होता है। Debentureholders कंपनी की जनरल मीटिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं और ना ही वो वोट दे सकते हैं। तो इस तरीके से Debentureholders का कंट्रोल कंपनी पर बहुत कम होता है या नहीं होता है, जबकि Shareholders का कंट्रोल कंपनी पर बहुत ज़्यादा होता है। तो ये चार पॉइंट थे मैंने जो आपको बता दिए हैं Shareholders और Debentureholders के बीच में डिफरेंस के। उम्मीद करते हैं आपको ये इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी होगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।